नमस्कार मित्रों, welcome to EduShetra. इस वीडियो में हम बात करेंगे यूएस का Afghanistan से कंप्लीट एग्जिट के बारे में। जैसा कि खबर आ रही है कि 30 अगस्त को ही यूएस ने Afghanistan से कम्प्लीटली एग्जिट कर, कर लिया है। यूएस का जो डिफेंस हेडक्वार्टर है पेंटागन, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि ये यूएस की जो इवैक्यूएशन फ्लाइट थी, जो लास्ट फ्लाइट थी, वो 30 अगस्त को ही उड़ान भर चुकी है और इसके बाद अब कोई इवैक्यूएशन बाकी नहीं है। जैसा कि हमें पता है कि 23 अगस्त को तालिबान ने यूनाइटेड स्टेट्स को धमकी दी थी या फिर सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस के लिए वार्निंग दी थी कि अगर उन्होंने 31 अगस्त तक Afghanistan के काबुल एयरपोर्ट से एग्जिट नहीं किया या फिर काबुल एयरपोर्ट को तालिबान के हाथों में नहीं सौंपा तो बहुत ही बुरे परिणाम अमेरिका झेलने के लिए तैयार रहे। और उसी सीरीज़ में फाइनली Afghanistan से यूएस ने कम्प्लीटली एग्जिट कर दिया है। यू Afghanistan का जो हामिद करजई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जिसको काबुल एयरपोर्ट जिसका नाम है, वहाँ पर जो कंट्रोल था, उसका जो कंट्रोल था वो यूएस और उसके अलावा जो दूसरी नाटो फोर्सेस थे जैसे कि टर्की, उनके अंदर वो कंट्रोल था। ब्रिटेन की फोर्सेस भी वहाँ पर थी। और अब जब यूएस की फोर्सेस वहाँ से निकल चुकी हैं और टर्की की टर्की की जो फोर्सेस है वो भी अब निकलने वाली हैं, तो अब जो काबुल का एयरपोर्ट है वो तालिबान के कंट्रोल में आ चुका है, कंप्लीटली उनके कंट्रोल में आ चुका है। अब ये बात आती है कि तालिबान ने अब कंट्रोल में तो आ चुका है, परंतु फ्लाइट्स तो चलानी पड़ेगी। तो उसी सीरीज में उन्होंने जो कतर और टर्की जैसे देश हैं उन्होंने उन, उन, उनसे वो बात कर रहे हैं या उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो जो सिविल फ्लाइट्स हैं वो काबुल एयरपोर्ट से इन अपने कतर और Afghanistan के बीच में चालू करें, ताकि जो सिविलियन जो लोग हैं वो एक दूसरे एक, एक जगह से वहाँ दूसरी जगह जा सकें। परंतु टर्की ने हाल ही में कहा है कि हम फिलहाल सिविलियन जो फ्लाइट्स हैं वो चालू नहीं कर सकते, क्योंकि अभी जो काबुल एयरपोर्ट है उसमें बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका है और उसको सिविलियन फ्लाइट्स को चालू करने के लिए हमें उसमें रिनोवेशन और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। उसके बाद ही फाइनली जो काबुल एयरपोर्ट से वहाँ से सिविलियन फ्लाइट टर्की के लिए चालू हो सकती है। अब बात यह आती है कि क्या आगे अफगान Afghanistan में तालिबान के और अमेरिका के रिलेशंस किस प्रकार से रहेंगे। जैसा कि हमें पता है कि तालिबान के और यूएस के बीच में एक डील साइन हुई थी जिसके अंतर्गत ये पूरा एग्जिट हुआ है। अब बाइडन ने जो जो बाइडन है अमेरिका के राष्ट्रपति, उन्होंने कहा है कि फिलहाल तो तालिबान से कोई भी रिलेशंस मेंटेन करने की कोई विचार नहीं है, परंतु ऐसा तो है नहीं कि आ, अमेरिका बिना तालिबान से के प्रति कोई पर्टिकुलर पॉलिसी के होए बिना वो कंटिन्यू कर सके, इसलिए कोई ना कोई पॉलिसी तो उन्हें तालिबान के लिए रखनी ही पड़ेगी। तो देखते हैं कि वो क्या पॉलिसी आने वाले समय में यूएस तालिबान के लिए रखता है और किस तरीके से उसका इम्पैक्ट साउथ एशिया और ख़ासकर भारत पे पड़ता है।
परंतु जो ये इवेंट है कि अब कंप्लीटली जो Afghanistan है, जो बचा खुचा जो काबुल का जो एयरपोर्ट था वो भी अब तालिबान के हाथों में आ चुका है। तो अब जब पूरा Afghanistan Taliban के कंट्रोल में आ चुका है तो अब भारत पर क्या इम्पैक्ट होगा? वैसे कुछ देश जैसे कि ब्रिटेन वगैरह, उन्होंने बोला है कि जो वर्ल्ड के जो नेशंस हैं या देश हैं उनको तालिबान को रिकॉग्नाइज नहीं करना चाहिए किसी भी कंडीशन में। परंतु देखते हैं कि आगे आने वाले समय में किस तरीके से वर्ल्ड शेप लेता है और तालिबान को कितने देश रिकॉग्नाइज करते हैं और कितने देश रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। परंतु हमारा इंटरेस्ट यहाँ पर है ये है कि भारत पर इसका क्या इम्पैक्ट होगा। इसके पहले हम देख लेते हैं कि जो Afghanistan में एक जो एरिया है जहां पर यूएस और तालिबान का कोऑपरेशन का एक चांस है, और वो है इस्लामिक स्टेट खुरासन के ऊपर। जैसा कि हमें पता है कि इस्लामिक स्टेट जो खुरासन है वह यूएस का भी कट्टर दुश्मन है और तालिबान का भी कट्टर दुश्मन है। वैसे इस्लामिक स्टेट खुरासन और तालिबान दोनों की आइडियोलॉजी ऑलमोस्ट सेम है कि वो इस्लामी जो इस्लाम है उसका जो शरिया है, सुन्नी इस्लाम में जो शरीयत है उसको इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, परंतु उनके जो इस्लाम का इंटरप्रिटेशन है उसमें भी थोड़ा बहुत अंतर है। तो देख तो उसी वजह से तालिबान और ias खुरासन में आपसी दुश्मनी है। अब भारत पर क्या इंपैक्ट होगा इसके ऊपर और भारत अभी क्या स्टेप्स ले रहा है? देखिए, भारत का जो इंटरेस्ट है Afghanistan में वो तो है कि उनका भारत का जो इन्वेस्टमेंट है, बाकी जो इवैक्यूएशन है वो तो भारत ने कंप्लीट कर दिया कर लिया है। करीब करीब चार पाँच दिन पहले ही भारत अपने सभी डिप्लोमेट सभी नागरिकों को वहां से निकाल के ले आया है। अब जो बात आती है वो अब इंडिया के जो इन्वेस्टमेंट है उसको Afghanistan में तालिबान डैमेज करता है कि नहीं करता, और क्या पता भारत जो सुरक्षा एजेंसियां हैं वो तालिबान से बैकडोर बातचीत कर रही हो और तालिबान ने वैसे आश्वासन दिया है कि इंडिया के जो एसेट्स हैं उनको नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा, परंतु जो टॉप लीडरशिप है अफगान तालिबान की वो ऐसा कह सकती है, परंतु जो ग्राउंड पे जो लड़ाके हैं तालिबान के उनको कैसे समझाया जाएगा कि वो भारत के एसेट्स या फिर किसी प्रकार के दूसरे देशों के एसेट्स या नागरिकों को नुकसान ना पहुंचाए। तो अब देखते हैं कि भारत के जो गवर्नमेंट है वो किस तरीके से तालिबान से डील करती हैं, क्या भारत तालिबान को रिकॉग्नाइज करता है या नहीं करता है, ये तो आगे की बात है। परंतु भारत का जो इंटरेस्ट है Afghanistan में तालिबान, वो भारत को कंप्लीट करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर तालिबान से अगर भारत अच्छे रिश्ते नहीं रखता है तो पाकिस्तान तालिबान का यूज़ इंडिया के खिलाफ कर सकता है। अगर हम इंडिया तालिबान के साथ गुड रिलेशंस या फिर बैकडोर अगर टॉक्स भी रखता है तो पाकिस्तान का तालिबान का भारत के खिलाफ यूज़ को रोका जा सकता है। तो भारत को इसी हिसाब से आगे प्लानिंग करनी होगी और तालिबान Afghanistan में अपनी जो पॉलिसी है, फ्यूचर पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी, उसको डिज़ाइन करना होगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.